हेलो दोस्तों वेलकम टूबाई चैनल तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली दातों के दर्द को दूर करके दातों को स्वस्त रखने के कुछ खरे लूपाए तो आप मेरे वीडियो को लाश तक सरूर देखिए और हाँ अगर आप मेरे चैनल पर नए है तो इसे सब्सक् करण भार नहीं निकल पाते हैं कि रात को सोने पर हमारी लार के संपर्प में आकर खाने को सड़ा दे उन खाने के कड़ों से हमारे दातों की जड़क खोपली हो जाती है जिसमें खाना भर जाता है हमारे दात सड़ने लगते हैं और दातों में तेज दर्द भी होने लगता अधिक गरम चीजें खाने से या किसी कारण से मसूडों के छिल जाने के कारण मसूडों में सूजन आ जाती है अधिक मीठा और खटी चीजें खाने से भी हमारे दातों में कीरे लग जाते हैं दातों की रोग तभी होते हैं जब लोग दातों की सफाई पर ध्यान नहीं देते हैं, नियमित रूप से दातों की सफाई ना करने के कारण हमारे दात कमजोर हो जाते हैं, गरम चीजे खाने के तुरत बार ठंडा खाने से भी हमारे दात कमजोर होके गिरने लगते हैं, दातो दातों के सरण के कारण दातों का निचला भाग काला हो जाता है साथ में समय से पहले हमारे दाथ गिरने लगते हैं तो दोस्तों अब मैं आपको दातों के दर्द को टी करने और इसको स्वस्त रखने के कुछ घरेलू उपाए बताती हैं दाल चीनी दाल चीनी हमारे दातों को स्वस्त रखने में बहुत मदद करती है इसका प्रियोग आप 2-3 तरीके से कर सकते हैं फर्स्ट एक चम्मच दाल चीनी के पाउडर को 5 चम्मच सहद में मिलाकर दिन में 2-3 बार मसाज करने से दातों का दर्द ठीक होता है और साथ में दाल भी मजबूर्ट होते हैं यदर के अलावा दाल चीनी के रस में रूई भिंगोकर तरद वाली जगा पर रकने पर भी दडर्द में हमें आराम मिलता है एक चोथाई चम्मच दालचीनी के पाउडर को दिन में 2-3 बार गरम पानी के साथ लेने पर भी दर्द में आराम मिलता है नीम दातों के सभी रोगों के लिए नीम बहुत ही पाइदेमंद होता है प्रति दिन हमें नीम की दातून करना चाहीए जिससे हमारे दातों में कीडे नहीं लगेंगे और अगर कीडे होंगे भी तो वो भी खतम हो जाएंगे दूसरा दरीका ये है कि आप नीम की जड़कों पानी में अवाल कर थोड़ी सी फिटकरी मिला लें और प्रति दिन उस पानी से कुला करें सरसों का तेल भी बहुत उपयोगी होता है दात दर्थ को दूर करने के लिए इसके लिए आप सरसों के तेल में नीवू का रस मिला लें और थोड़ा सा सेंधर नमक मिला कर मसाज करें इससे आपके दातों साफ होंगे ही दातों का दर्थ और दातों का हिलना भी बंद हो जाएगा सरसों के तेल में फिसा हुआ नमक मिला कर मसाज करने से पूरों की सूजन तो दूर होती ही है साथ में दात मजबूत होते हैं और दात सफेद बनते हैं दातों का दर्द दूर करने के लिए तुलसी भी बहुत उपयोगी होती है। दातों का दर्द या दातों से संबंदित कोई भी परेशानी को दूर करने के लिए आप तुलसी के पत्तों को काली मिर्च और कपूर में मिलाकर दातों के बीस दबाकर रखने से दर्द दूर होता आप बच्चों के दाथ निकलते समय होने वाले दर्द को दूर करना चाहते हैं तो इसके लिए आप तुलसी के पत्तों के रसमें सहद मिलाकर मसूरों पर लगाएं पुड़ासा चटाएं इससे बच्चों के दाथ निकलते समय हमें कश्ट नहीं हो इसके लावा तुलसी के प तुलसी के पत्ते प्रते दिन चवाने से भी हमारे दाथ मजबूत होई और मुंसे बदबू भी नहीं आती है। इसके अलावा भी आप तुलसी को कई और भी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। थोड़सा आग में हुंजलें और पीसकर उसका पाउर बना लें। और बारीकपीस दाष़कर दर्द वाली जगहापर लगाएं। अल्दी के टुक्डों को दाटों के बीस दवाने से बी दाथों के दर्द में बहुत आराम मिलता है। इसके अलावा आप हल्दी और हींग को पीज कर बारीक गोली बना लिए और एक गोली दर्द वाले दाथ के नीचे दवा कर रखें इसके अलावा नमक, हल्दी और सरसों के तेल को दातों वह मसुडूनों पर दिन में 2 से 3 बार मलें इससे आपके दात मजबूत होंगे और दातों में खीड़े भी नहीं लगेंगे दोस्तों अगर आपको मेरी टिप्स फज़न आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए कुछी कमेंट बॉक्स आपका है थाइंक यू फ्राइंस